आपका स्वागत है फर्स्ट लेसन में। इस लेसन में मैं बात करने वाला हूँ Website की इनकम की। मैंने पहली Website सन 2007 में बनाई थी। उस समय मुझे पता नहीं था कि Website से इनकम होती है। अगर मुझे पता होता तो आज मेरी Website की इनकम बहुत ऊपर होती, क्योंकि उस समय हम जॉब करते थे और जॉब एक कंफर्ट जोन प्रोवाइड करती है। हो सकता है आप जॉब ढूंढ रहे हों या अभी स्टूडेंट हों या जॉब में एक अच्छे लेवल पर भी हो सकते हैं, आप मैनेजर भी हो सकते हैं, सीनियर भी हो सकते हैं, सीनियर मैनेजर या उससे ऊपर भी हो सकते हैं। तो मेरा सबसे पहला आपको एक सुझाव है और बढ़िया वाला सुझाव है कि आपकी एक Website होनी चाहिए, एक पर्सनल Website आपकी होनी चाहिए डॉट कॉम के साथ। उसके बहुत सारे रीजंस हैं, वो आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं कि डॉट कॉम Website ही क्यों हो। तो डॉट कॉम Website आपकी होनी चाहिए। उस Website को कभी भी आपको एक्सपायर नहीं होने देना है। Website बहुत पावरफुल होती है, एक तरीके से वो आपकी इंटरनेट प्रॉपर्टी होती है। जिस प्रकार आपके पास घर होता है, सोने की चीज़ें होती हैं या कोई भी और असेट हो सकता है, ऐसे ही Website आपकी एक इंटरनेट प्रॉपर्टी होती है। अब Website आपने बना ली है और बहुत ही सिंपल Website बनानी है, बहुत ही सिंपल, कोई भी कॉम्प्लेक्स Website नहीं बनानी है। कॉम्प्लेक्स वेबसाइट्स बिल्कुल काम नहीं आने वाली हमारे। और कॉम्प्लेक्स Website अगर बनवानी हो तो किसी डेवलपर से बनवाएँ, जो बहुत ही क्वालिफाइड डेवलपर हो उससे बनवाएं, और वो बहुत कॉस्टली होती हैं, लाख, दो लाख, तीन लाख। बट जो पर्सनल Website है वो आप दो से तीन साल के लिए दस हज़ार रुपये के आसपास बना सकते हैं। चलिए, Website आपने बना ली है तो Website पर करना क्या है। Website पे आपको जो भी इंटरेस्ट है, जो भी इंटरेस्ट है, इसका मतलब है कि आपका इंटरेस्ट किसी भी चीज़ में हो सकता है। आपका इंटरेस्ट इस चीज़ में हो सकता है कि एक जॉब कैसे मिलती है ये बताना है लोगों को, एक बिज़नेस कैसे स्टार्ट करना है ये बताना है लोगों को, कोडिंग कैसे करनी है ये बताना है लोगों को, इंग्लिश से कैसे सीखनी है ये बताना है लोगों को, डांस कैसे करना है ये बताना है, फिटनेस कैसे फिटनेस कैसे बना के रखनी है ये बताना है। आप कोई भी नॉलेज अपनी शेयर कर सकते हैं, आप जोक्स भी शेयर कर सकते हैं, आप कॉमेडी वीडियोस भी शेयर कर सकते हैं। आप अपनी Website पर जिस चीज़ में आपका इंटरेस्ट है, फोटोग्राफी में, Content राइटिंग में, स्टोरी राइटिंग में, एंकरिंग में, स्पीकिंग में, मोटिवेशनल में, कुछ भी आपका इंटरेस्ट है, आप उस टॉपिक के ऊपर अपनी वीडियो, अपने Content को अपनी Website के ऊपर रेगुलरली अपडेट कर सकते हैं। आप अपनी Website पर रेगुलरली जब ये अपडेट करते रहते हैं तो गूगल आपकी Website को क्रॉल करता रहता है और आपकी Website की वैल्यू बढ़ती रहती है। वो वैल्यू कई तरीके से काम आएगी, आने वाले लेसन में आपको पता चल जाएगा। बट इस लेसन में हम बात करने वाले हैं कि जब आपके पास एक Website होती है और उसकी जब एक डोमेन अथॉरिटी हो जाती है तो बहुत सारी और वेबसाइट्स चाहती हैं कि आप उनकी वेबसाइट्स का जिक्र अपनी Website में करें और उस चीज़ के लिए वो पैसे देती हैं। इसको कहते हैं ऑर्गेनिक रेलिवेंट बैकलिंक्स बनाना। बहुत सारी वेबसाइट्स को इनकी ज़रूरत पड़ती रहती है, आपको भी पड़ेगी। उसके बारे में आने वाले लेसन्स में हम चर्चा करेंगे।
जब वो बैकलिंक्स आप लेते हैं, आपसे लेते हैं आपके Content में से, उसके लिए आपको पेमेंट मिलता है। उसका एक प्रोसीजर होता है, डोमेन अथॉरिटी कैसे बढ़ाना है, बैकलिंक्स कैसे देना है, ये सारा बड़ा सिंपल होता है। आप गूगल के ऊपर इसको सर्च कर सकते हैं कि किस तरीके से आपको अपनी डोमेन अथॉरिटी बढ़ानी है, किस तरीके से आपको बैकलिंक्स देना है। मैंने भी कुछ वीडियोस अपने यूट्यूब चैनल पर बनाए हैं। मैं इस टॉपिक से रिलेटेड लिंक्स इस वीडियो के नीचे दे दूंगा, जहां से आपको ये पता चलेगा कि बैकलिंक्स कैसे देना चाहिए, डोमेन अथॉरिटी कैसे बढ़ानी चाहिए। और अगर आप तैयार हैं पूरी तरीके से तो हमारा पेड कोर्स जो है उसको आप ज्वाइन करके पूरा कंफर्टेबल तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। मैं क्यों कह रहा हूँ पेड कोर्स ज्वाइन करने की, क्योंकि इंटरनेट पर बहुत सारी नॉलेज है, उससे आप बहुत बार कंफ्यूज हो जाते हैं। हज़ारों हज़ारों लोग कंफ्यूज रहते हैं और वो आगे नहीं बढ़ पाते हैं। आपको चाहिए एक क्रिस्टल क्लियर साफ तरीका आगे बढ़ने का, जो कि हमारे पेड कोर्स में दिया गया है, जिसका नाम है पैसिव इनकम मास्टरी। उसका लिंक भी इस वीडियो के नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो सबसे पहली इनकम हुई आपकी Website के ऊपर आपको Content लिखना है, आपका जो भी इंटरेस्ट है उससे रिलेटेड, और दूसरी वेबसाइट्स वाले आपकी Website से बैकलिंक लेंगे और आपको उसका पेमेंट मिलेगा। ये पेमेंट कई बार वन टाइम होता है और कई बार रिकरिंग होता है। वन टाइम जब होता है तो इसका मेरे को जो मिलता है ऑन एन एवरेज दस हज़ार से पंद्रह हज़ार एक बैकलिंक का मिल जाता है, और अगर रिकरिंग होता है तो लगभग पाँच सौ रुपये पर बैकलिंक हर महीने चलते रहते हैं। ये कम ज़्यादा हो सकता है आपकी डोमेन अथॉरिटी के ऊपर और टाइम टू टाइम जो भी ऑफर्स आते हैं उनके ऊपर। अगर आप एक, आपकी Website है और आप उसके ऊपर अपने इंटरेस्ट से रिलेटेड Content लिख रहे हैं तो एक बैकलिंक देने में मुश्किल से मुश्किल एक या दो मिनट लगती हैं और वो आपको आठ से दस हज़ार रुपये की इनकम देता है। कई बार इनकम ज़्यादा भी हो सकती है, कम भी हो सकती है। नेक्स्ट लेसन में मैं बात करने वाला हूँ किस प्रकार आप एडसेंस के माध्यम से अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं।